नमस्कार, मैं प्रिया। आज है उनतीस अगस्त। चलिए जानते हैं Bihar की 25 बड़ी खबरों को। Bihar में Covid 19 प्रभावितों की संख्या पहुंची एक लाख तीस हजार के पार। Bihar में Covid 19 प्रभावितों की संख्या बढ़ती जा रही है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार बीते दिन पिछले 24 घंटे में Bihar में एक हजार नौ सौ अंठानवे नए मामलों की पुष्टि की गई है, जिसके बाद संक्रमितों की संख्या एक लाख तीस हजार आठ सौ अड़तालीस पर पहुंच गई है। अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो araria में तिरासी, arwal में बारह, Aurangabad में बत्तीस, banka में बत्तीस, begusarai में उनासी, bhagalpur में एक सौ इक्कीस, bhojpur में इकतीस, buxar में तैंतालीस, darbhanga में उनचालीस, पूर्वी चंपारण में चौरानवे, gaya में छत्तीस, gopalganj में उनसठ, jamui में उनतीस, jehanabad में बारह, kaimur में सात, katihar में चौरासी, khagaria में चौदह, kishanganj में अट्ठासी, lakhisarai में बीस, madhepura में पच्चीस, madhubani में उनहत्तर, munger में बीस, Muzaffarpur में छियासी, nalanda में चौवालीस, nawada में सत्रह, Patna में दो सौ छियानवे, purnea में सतासी, rohtas में सत्ताईस, saharsa में अड़सठ, samastipur में तैंतालीस, saran में तिरासी, शेखपुरा में बीस, शिवहर में अठारह, सीतामढ़ी में सत्रह, सिवान में छत्तीस, सुपौल में छत्तीस, वैशाली में इकतालीस, पश्चिम चंपारण में सैंतालीस, जिसके बाद Bihar में फिलहाल बीस हजार चार सौ नवासी सक्रिय मरीज हैं। वहीं स्वास्थ्य विभाग की तरफ से बीते शाम चार बजे तक जारी किए गए अपडेट के अनुसार कुल मिलाकर एक लाख बारह हजार चार सौ पैंतालीस मरीज ठीक हो चुके हैं। वहीं छह सौ चौहत्तर लोगों की जान जा चुकी है। मुख्यमंत्री Nitish kumar ने प्रदेशवासियों को दी सौगात। मुख्यमंत्री Nitish kumar ने प्रदेशवासियों को बीते दिन सौगात दी है, जिसके तहत लगातार उद्घाटन और शिलान्यास कार्यक्रम का सिलसिला जारी रखते हुए उन्होंने बीते दिन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से नल जल और नली गली योजना का उद्घाटन और शिलान्यास किया है। आठ सौ चौदह करोड़ से ज्यादा का खर्च दो हजार पाँच सौ पच्चीस वार्ड के योजनाओं का उद्घाटन किया गया है। योजनाओं का शिलान्यास करते हुए मुख्यमंत्री ने पीएचईडी विभाग के कार्यों की भी खूब प्रशंसा की है। साथ ही नगर और नली गली योजना में करीब बीस लाख परिवारों को फायदा पहुंचने की बात की है। Covid 19 की वजह से Bihar में विधानसभा चुनाव पर कोई असर नहीं। Covid 19 की वजह से जहां Bihar में विधानसभा चुनाव पर ग्रहण लगने की उम्मीद जताई जा रही थी, अब सुप्रीम कोर्ट ने भी अपना फैसला सुनाते हुए विधानसभा चुनाव को हरी झंडी दिखा दी है। मिली जानकारी के अनुसार बीते दिन सुप्रीम कोर्ट ने साल के आखिरी महीने में संभावित Bihar विधानसभा चुनाव के हटाने की मांग वाली याचिका को खारिज कर दिया है। कोर्ट ने साफ तौर पर कहा है कि Covid 19 की वजह से Bihar में विधानसभा चुनाव पर कोई रोक नहीं लगेगा। सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि आयोग स्थिति के हिसाब से उचित फैसला लेने में सक्षम है। कृषि मंत्री ने किसानों से मांगे सुझाव। कृषि मंत्री प्रेम कुमार ने बीते दिन Bihar के कृषि केंद्र पर मौजूदा किसानों से बातचीत की है। वहीं इस दौरान किसानों से अपनी समस्या को सीधे कृषि मंत्री को भी बताया है। साथ ही कई सुझाव भी कृषि मंत्री को दिए गए हैं, जिसके बाद कृषि मंत्री ने कहा है, Bihar के किसानों से हमने बात की है, किसानों की कई सुझाव भी दिए गए हैं जिस पर अमल किया जाएगा, जिस पर प्रधानमंत्री चाहते हैं कि किसानों की आय दो हजार बाईस तक दोगुनी हो जाए और निश्चित तौर पर इन परियोजनाओं पर काम कर रहे हैं। इस कड़ी में हमने किसानों से बातचीत भी की और किसानों की फसलों को जो नुकसान हुआ है उसका भुगतान भी करने वाले हैं।
Patna पहुंचकर केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने की Nitish kumar की तारीफ। Patna पहुंचकर केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने एनडीए गठबंधन में सब कुछ ठीक होने के संकेत दिए हैं और साथ ही यह भी कहा है कि पूर्ण सहमति के साथ एनडीए गठबंधन विधानसभा चुनावी मैदान में उतरने वाली है। इसके अलावा उन्होंने Nitish kumar पर भी जमकर सराहना की है। वहीं इस दौरान उन्होंने राहुल गांधी की तुलना हिटलर के मंत्री गोएबल्स से कर दी है। उन्होंने कहा कि राहुल गांधी पहले राफेल पर बोलते थे और अब Covid 19 पर लोगों को भ्रमित करने का काम कर रहे हैं, जबकि Covid 19 मैनेजमेंट के मामले में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की दुनिया ने मैनेजमेंट गुरु माना है। Bihar में Covid 19 से स्वस्थ होने वालों की दर पहुंची पचासी दशमलव नौ चार प्रतिशत पर। Bihar में Covid 19 संक्रमितों के स्वस्थ होने की दर में फिलहाल बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, जिसके तहत स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार Bihar में स्वस्थ होने वालों की संख्या गुरुवार को पचासी दशमलव एक तीन फीसदी पर पहुंची थी, जो कि शुक्रवार को बढ़कर पचासी दशमलव नौ चार प्रतिशत पर पहुंच गई है। वहीं Bihar में एक हजार नौ सौ अंठानवे नए मामलों की पुष्टि की गई है और बारह संक्रमित इलाज के दौरान दुनिया को अलविदा कह चुके हैं। हालांकि Bihar में Covid 19 प्रभावितों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। ऐसे में रिकवरी दर में लगातार हो रही बढ़ोतरी ने थोड़ी राहत दी है। नीट और जेईई की परीक्षा के आयोजन को लेकर कांग्रेस ने Bihar में किया विरोध। नीट और जेईई परीक्षा को लेकर लगातार विपक्षी दल अपना विरोध प्रकट कर रहे हैं। इसी क्रम में बीते दिन Bihar कांग्रेस द्वारा जेईई नीट की परीक्षा रद्द करने की मांग को लेकर Patna में इनकम टैक्स कार्यालय के बाहर विरोध किया गया है। कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष ने कहा है कि सरकार छात्रों के जीवन के साथ खिलवाड़ करना बंद करे, नहीं तो यह विरोध और उग्र होता जाएगा। साथ ही कांग्रेसियों का कहना है कि Covid 19 और बाढ़ जैसी असामान्य स्थिति पैदा होने के कारण लाखों छात्र परीक्षा से वंचित हो जाएंगे, इसलिए यह परीक्षा स्थगित होनी चाहिए। Sushant Singh Rajput के मामले में रिया चक्रवर्ती से पूछे गए सवाल। Sushant Singh Rajput के मामले में संदिग्ध मानी जा रही रिया चक्रवर्ती से बीते दिन सीबीआई ने पूछताछ की है, जिसके बाद सीबीआई की टीम की अगुवाई करने वाले अधिकारी ने नुपुर प्रसाद ने रिया चक्रवर्ती का बयान दर्ज किया है। सीबीआई Sushant Singh Rajput के परिवार द्वारा लगाए गए आरोपों की जांच कर रही है और उनके परिवार ने सुशांत को मानसिक रूप से परेशान करने, साथ ही उनके खाते से पैसे लेन देन और साथ ही जून में उनके साथ ही गुजर जाने के बाद ही एक संभावित भूमिका निभाई है। सीबीआई रिया के भाई से भी लगातार पूछताछ कर रही है। आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे जानकी वल्लभ शास्त्री की। आचार्य जानकी वल्लभ शास्त्री हिंदी और संस्कृत के कवि, लेखक और एक आलोचक थे। उनके पद्मश्री सम्मान से भी उन्हें नवाजा जा चुका है। हालांकि इससे पहले उन्होंने पद्मश्री को स्वीकार नहीं किया था। आपको बता दें, वल्लभ शास्त्री छायावादोत्तर काल के सुविख्यात कवि थे और उत्तर प्रदेश सरकार ने उन्हें भारत भारती पुरस्कार से सम्मानित भी किया था। आचार्य का काव्य संसार बहुत ही विविध और व्यापक है। वो थोड़े ही कदवियों में रहे हैं। उन्हें हिंदी कविता के पाठकों में बहुत मान सम्मान मिला है। इसके अलावा उन्हें कई काव्य नाटकों की रचना भी की है और राधा जैसे सर्वश्रेष्ठ महाकाव्य भी रचा है। परंतु शास्त्री के सृजनात्मक प्रतिभा अपने सर्वोत्तम रूप में उनके गीतों और गजलों में प्रकट होती है। आइसोलेट होने की खबरों के बीच Tejaswi Yadav पहुंचे राजद कार्यालय। बीते दिन Tejaswi Yadav राजद कार्यालय पहुंचे थे, जहां पर पहुंचकर उन्होंने प्रदेश कार्यालय का मुआयना भी किया, जहां पर उन्होंने मौजूदा कार्यकर्ताओं से बातचीत भी की। मिली जानकारी के अनुसार Tejaswi Yadav ने इस दौरान प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह से मुलाकात भी की। हालांकि मीडिया से Tejaswi Yadav ने दूरी बनाए रखी। राजद की तरफ से बताया गया है कि आज नेता प्रतिपक्ष Tejaswi Yadav ग्यारह बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन करने वाले हैं और मीडिया से रूबरू होने वाले हैं।
बिहार शरीफ के सोहसराय पुल पर रविवार से गाड़ियों का परिचालन होगा शुरू। सोहसराय के बिहार शरीफ से जोड़ने वाले पुल पर रविवार से वाहनों का परिचालन शुरू हो जाएगा। इस दौरान पुल निर्माण के काम में लगे अधिकारियों और कर्मी भी काम को पूरा करने में लगे हुए हैं। इस पुल के निर्माण पर करीब दो करोड़ पैंसठ लाख रुपए का खर्च आया है। पुल चालू हो जाने के बाद सोहसराय के लोगों को जिला मुख्यालय आने जाने में काफी सहूलियत होगी, साथ ही सड़क पर जाम की समस्या से भी निजात मिलेगी। डेढ़ सौ सीटों पर चुनावी मैदान में उतरेंगे पप्पू यादव। आगामी विधानसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए पप्पू यादव ने बीते दिन डेढ़ सौ सीटों पर अकेले ही चुनावी मैदान में उतरने का फैसला लिया है। बाकी सीटों पर सामान्य विचारधारा वाली पार्टियों के साथ गठबंधन कर चुनावी मैदान में उतरने वाले हैं। उन्होंने कहा है कि Bihar के हालात पर टीवी चैनलों द्वारा किए जा रहे सर्वे के अनुसार जन अधिकार पार्टी Bihar की जनता की पहली पसंद है। इसके बाद पार्टी की कोर कमेटी में बैठक हुई है, जिसमें यह निर्णय लिया गया है कि पार्टी डेढ़ सौ सीटों पर चुनावी मैदान में उतरेगी। पश्चिम चंपारण को प्रकृति की सुंदरता के कारण कहा जाता है Bihar का स्वर्ग। पश्चिम चंपारण Bihar के तिरहुत प्रमंडल अंतर्गत भोजपुरी भाषा जिला है। यह जिला जल एवं वन्य संपदा से पूर्ण है। चंपारण का नाम चंपा प्लस अरण्य से बना हुआ है, जिसका अर्थ होता है चंपा के पेड़ों में आच्छादित जंगल। बेतिया जिले का मुख्यालय शहर Bihar का जिला अपनी भौगोलिक विशेषता और इतिहास के लिए विशेष स्थान रखता है। महात्मा गांधी ने यहीं से अंग्रेजों के खिलाफ अपनी नील मुहिम की शुरुआत की थी। उन्नीस सौ छियासठ में हुआ विभाजन के बाद अंग्रेजों के समय में चंपारण को स्वतंत्र इकाई बनाया गया था। प्रशासनिक सुविधा के लिए उन्नीस सौ बहत्तर में इस तरह शंकर पूर्वी चंपारण और फिर पश्चिम चंपारण बना दिया गया था। मुख्यमंत्री Nitish kumar ने मुखिया जी से की बात। बीते दिन मुख्यमंत्री Nitish kumar ने पक्की गली नली योजना का उद्घाटन करने के दौरान मुखिया जी से बातचीत की है और कहा है कि ग्राम पंचायत के मुखिया जी याद कर ले, जब से हम लोगों को काम करने का मौका मिला है तभी से हमने कहा है कि केवल हम ही सरकार नहीं है, ग्राम पंचायत भी एक सरकार है। इसलिए पंचायत में बनाए जा रहे भवन का नामकरण किया गया है पंचायत सरकार भवन। पंचायत सरकार की आप ही मुख्य है। इसके साथ ही उन्होंने यह भी कहा है कि पंचायत सरकार भवन के निर्माण के लिए मुखिया को ही राशि आवंटित की जाती है। एक करोड़ से अधिक की राशि का भवन आपको ही बनाना है। तेज प्रताप यादव पर मामला हुआ दर्ज। तेज प्रताप यादव के कारण झारखंड में एक होटल मालिक की परेशानी बढ़ गई है। झारखंड सरकार भी तेज प्रताप यादव के खिलाफ मामला दर्ज कर चुकी है। मिली जानकारी के अनुसार तेज प्रताप यादव लालू प्रसाद यादव से मिलने कुछ दिनों पहले रांची गए थे और वहां एक होटल में ठहरे थे, जिसके बाद जिस होटल में तेज प्रताप यादव रुके थे उस होटल के खिलाफ मामला दर्ज करवाया गया है, क्योंकि कोरोना के माहौल के दौरान सभी होटल को बंद रखने का निर्देश दिया गया है, मगर तेज प्रताप यादव ने लॉकडाउन का पालन नहीं किया। पूर्व डीजी सुनील कुमार आज से शुरू करेंगे अपनी नई पारी। पूर्व डीजी सुनील कुमार जदयू में शामिल हो चुके हैं। वहीं Patna से पार्टी कार्यालय में सुनील कुमार पार्टी की सदस्यता आज ग्रहण करने वाले हैं। मिली जानकारी के अनुसार जदयू कार्यालय में बारह साढ़े बारह के लगभग मिलन समारोह का आयोजन किया जाएगा, जिसमें सुनील कुमार जदयू की प्राथमिक सदस्यता ग्रहण करेंगे। मौके पर पार्टी के वरिष्ठ नेता और सांसद ललन सिंह के मौजूद रहने की खबर भी सामने आई है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, सुनील कुमार हाल ही में Bihar पुलिस भवन निर्माण निगम के एमडी के पद से रिटायर हुए थे।
आज दिल्ली में 21 सांसदों के साथ बैठक करेंगे जेपी नड्डा। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा आज वर्चुअल तौर पर शाम चार बजे से दिल्ली स्थित पार्टी मुख्यालय में चुनाव पर चर्चा करेंगे, जिसके लिए ज्यादातर सांसद बीते दिन से दिल्ली पहुंच चुके हैं। वहीं आज बाकी पहुंच जाएंगे। मिली जानकारी के अनुसार भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल भी पश्चिम चंपारण से सांसद के रूप में इस बैठक में शामिल होने वाले हैं। इतना ही नहीं, पटना साहिब के सांसद रविशंकर प्रसाद भी, begusarai सांसद गिरिराज सिंह, आरा सांसद आर के सिंह, बक्सर सांसद अश्विनी कुमार चौबे और उजियारपुर सांसद नित्यानंद राय भी शामिल होने वाले हैं। वहीं पाटलिपुत्र के सांसद रामकृपाल यादव भी बैठक में भाग लेने के लिए आज दिल्ली पहुंच जाएंगे। Tejaswi Yadav और Kanhaiya kumar ने मिलकर Bihar में एनडीए को मात देने की शुरू की तैयारी। आगामी विधानसभा चुनाव में एनडीए सरकार को गिराने की तैयारी Tejaswi Yadav और Kanhaiya kumar ने शुरू कर दी है, जिसके तहत वाम दलों को राजद के साथ महागठबंधन फाइनल होने के बाद Tejaswi Yadav और Kanhaiya kumar अब एक मंच साझा करने वाले हैं। सीबीआई के पूर्व विधायक राम नरेश पांडे ने मीडिया से बातचीत के दौरान इस बात की जानकारी दी और कहा है कि दो हज़ार बीस का चुनाव कई मायनों में अलग होने वाला है। वाम दल महागठबंधन के साथ मिलकर एनडीए को हराने का काम करेगा। नेता प्रतिपक्ष Tejaswi Yadav ने मुख्यमंत्री Nitish kumar को विभिन्न मुद्दों पर लिया निशाने पर। नेता प्रतिपक्ष Tejaswi Yadav ने प्रदेश के मुख्यमंत्री Nitish kumar को एक बार फिर से निशाने पर लिया है, जिसके तहत उन्होंने Bihar सरकार के पंद्रह साल के कार्यकाल को लेकर एक के बाद एक आरोप लगाए हैं। नेता प्रतिपक्ष Tejaswi Yadav ने अपने ट्विटर अकाउंट से सरकार को निशाने पर लेते हुए लिखा है कि Bihar में सोलह जिले के चौरासी लाख से ज्यादा लोग प्रभावित हैं, चालीस लाख प्रवासी कामगार बेरोजगार हैं, लाखों लोग कोरोना प्रभावित हैं, सबसे ज्यादा गंदे शहर Bihar के हैं, वहीं सबसे ज्यादा गरीबी Bihar में है। पंद्रह साल में हजारों करोड़ के सत्यापित सबसे अधिक संतावन घोटाले भी Bihar में हुए हैं। सुशील कुमार मोदी ने तेज प्रताप यादव को बताया जलेबी छानने और बांसुरी बजाने वाला। Bihar में विधानसभा चुनाव जैसे जैसे नजदीक आ रहे वैसे वैसे प्रतिद्वंदी नेताओं के बीच में बयानबाजी का सिलसिला जारी है। इसी क्रम में Bihar के उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने भी एक बार फिर से लालू परिवार को निशाने पर लिया है, जिसके तहत सुशील कुमार मोदी ने लालू प्रसाद यादव को शक्तिहीन कह डाला है। इतना ही नहीं, लालू यादव के पुत्र को बांसुरी बजाने वाला और जलेबी छानने वाले से संबोधित किया है। उन्होंने अपने ट्वीट में कहा है कि चारा घोटाले के चार मामलों में सलाखों के पीछे चल रहे लालू प्रसाद यादव चुनावी मैदान में नहीं उतर सकते, मगर उनके दोनों युवराज पार्टी को डुबाने में लगे हुए हैं। Tejaswi Yadav ने नए उद्योग और बंद कारखानों को फिर से चालू करने का किया ऐलान। नेता प्रतिपक्ष Tejaswi Yadav ने आगामी विधानसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए बीते दिन अहम ऐलान किया है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि Bihar में राजद की सरकार बनने पर सबसे पहले बेरोजगारों की समस्या को सरकार दूर करेगी। इसके साथ ही यह कोशिश की जाएगी जिसके बाद Bihar में उद्योग लगाए जाएंगे, वहीं बंद कारखानों को फिर से शुरू किया जाएगा। इसके साथ ही Tejaswi Yadav ने नीतीश सरकार को भी निशाने पर लिया है। उन्होंने कहा कि पंद्रह साल की सरकार ने Bihar को पूरी तरीके से बर्बाद कर दिया है।
Sushant Singh Rajput के परिवार से मिले रामदास अठावले। Sushant Singh Rajput के परिवार से मिलने बीते दिन केंद्रीय सामाजिक न्याय और सहकारिता राज्य मंत्री रामदास अठावले पहुंचे थे। उन्होंने शुक्रवार को फरीदाबाद के सेक्टर 21 में पुलिस कमिश्नर निवास पहुंचकर उनके परिवार वालों से मुलाकात की है, जिसके बाद दिवंगत बॉलीवुड एक्टर Sushant Singh Rajput के पिता के के सिंह और उनकी बहन रानी सिंह से मुलाकात की है। पुलिस कमिश्नर निवास पर करीब चालीस मिनट तक रही थी और इस मुलाकात में Sushant Singh Rajput के पिता के के सिंह ने सीबीआई से जल्द से Sushant Singh Rajput के हाल के लिए जिम्मेदार लोगों को सलाखों के पीछे भेजने की मांग की है। IPL team Chennai Super Kings में फैला कोरोना। आईपीएल के आयोजन को लेकर सभी टीम यूएई पहुंच गई है। वहीं चेन्नई सुपर किंग्स के सदस्यों के संक्रमित होने की खबर सामने आई है। मिली जानकारी के अनुसार चेन्नई सुपर किंग्स के 11 सदस्य Covid 19 पॉजिटिव पाए गए हैं। Covid 19 प्रभावित सदस्यों का नाम हालांकि जारी नहीं किया गया है, लेकिन यह टीम के लिए बुरी खबर है। चेन्नई सुपर किंग्स को शुक्रवार से दुबई में प्रैक्टिस शुरू करनी थी, लेकिन अब पूरी टीम को क्वारंटाइन कर दिया गया है। मिली जानकारी के अनुसार सीएसके के टीम के यूएई पहुंचने के बाद संक्रमण हुआ है। एंड्रॉयड फोन के गर्म होने की समस्या से तुरंत मिलेगा निजात। आए दिन फोन का गर्म हो जाना जैसी परेशानियों का सामना करना पड़ता है, तो आज हम आपको ऐसे दो उपाय बताएंगे जिससे आप अपने फ़ोन को गर्म होने से बचा सकते हैं। यदि कोई गेम खेल रहे हो या video स्ट्रीम कर रहे हो तो ऐसे समय में देर तक कैमरे का उपयोग कर रहे हो तो फ़ोन थोड़ा गर्म हो जाता है। ऐसी समस्या का समाधान अब आसानी से निकला जा सकता है, जिसके तहत यदि फ़ोन गर्म हो रहा हो या फिर कॉलिंग, मैसेजिंग और चैटिंग के दौरान गर्म हो रहा हो तो समझ जाइए कि आपके सॉफ्टवेयर की समस्या है और सबसे पहले अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट करें। यदि आपने सॉफ्टवेयर को अपडेट किया है या फिर उसके बाद भी समस्या बनी हुई है तो हाल ही में इंस्टॉल किए गए ऐप्स पर ध्यान दें। हो सकता है कि उसकी वजह से आपका फ़ोन गर्म हो रहा हो। एक से पाँच तक के शिक्षक अभ्यर्थियों की सूची एनआईसी पोर्टल पर एक सितंबर तक होगी जारी। प्रारंभिक स्कूल में कक्षा पहली से लेकर पांचवीं तक शिक्षक बहाली के लिए अभ्यर्थियों की सूची एक सितंबर से जारी करने का ऐलान जारी कर दिया गया है, जिसके तहत एक सितंबर से यह पूरी सूची एनआईसी पोर्टल पर अपलोड की जाएगी। दो सितंबर से नौ सितंबर तक अभ्यर्थियों से जारी किए गए सीट पर आपत्ति ली जाएगी। आपत्ति का निराकरण भी किया जाएगा। इसके साथ ही इस दौरान सही से काम नहीं करने वाले नियोजन इकाई पर भी सख्ती से पेश आया जाएगा। इसकी पहली कक्षा छठी से लेकर के आठवीं तक के शिक्षक अभ्यर्थियों की मेधा सूची जिले के एनआईसी वेबसाइट पर अपलोड कर दी गई थी। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है विजयराज, राधेश्याम राम, मोनिका कुमारी, पूजा कुमारी, उजाला चौधरी, राम लखन महतो, मधुरानी कुमारी, सिकंदर साहनी, रविंद्र पासवान, आलम राज, जयशंकर कुमार, अनिल राय, दीपक कुमार यादव, राहुल भवानी, निर्मल कुमार, सत्येंद्र कुमार। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए हैं, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार अब तक Bihar का सबसे बेहतरीन लीडर कौन रहा है? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। अगर आप ये video हमारा यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। और अगर आप ये video हमारा फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस video को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।